दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है आर्टिकल्स यानी अनुच्छेद। भारत के संविधान में तीन सौ पचानवे आर्टिकल्स हैं, यानी तीन सौ पचानवे अनुच्छेद है। और जिस वक्त ये बना था, उस वक्त इसे 22 पार्ट्स और आठ शेड्यूल्स में बांटा गया था। मतलब 22 भागों में विभाजित किया गया था और इसके आठ शेड्यूल्स बनाए गए थे। लेकिन जब से ये बना, तब से लेकर आज तक इसमें 105 बार संशोधन किए जा चुके हैं, यानी चेंजेस किए जा चुके हैं। मतलब ये कि 26 जनवरी 1950 से लेकर आज तक इसमें 105 बार चेंजेस किए जा चुके हैं और आगे भी हो सकते हैं। अब उन्हीं तीन सौ पचानवे आर्टिकल्स की संख्या तीन सौ पचानवे से बढ़कर 448 हो गई है। अब कमाल की बात ये कि संशोधन भले ही कितने ही हो जाए, यानी कितनी ही बार बदला क्यों ना जाए, लेकिन संविधान का मूल ढांचा कोई नहीं बदल सकता। किसी के पास भी, किसी के पास भी इतनी पावर नहीं है, खुद प्रधानमंत्री के पास भी नहीं। मतलब ये कि संविधान का मूल ढांचा कोई नहीं बदल सकता, कोई मतलब कोई भी नहीं। तो ये तो हुई हमारे संविधान के बारे में बात कि हमारा संविधान 26 जनवरी 1950 को बना था और इसमें तीन सौ पचानवे अनुच्छेद बनाए गए। तब से लेकर अब तक इसे 105 बार बदला जा चुका है और उसी वजह से ये तीन सौ पचानवे से बढ़कर 448 हो गए हैं। तीन सौ पचानवे अनुच्छेदों को 22 भागों में बांटा गया। तो अब हम बात करेंगे कि हमारे संविधान में आर्टिकल एक से लेकर आर्टिकल चार तक में क्या-क्या बातें की गई है। मैंने आपको बताया था ना कि इसे 22 भागों में बांटा गया है। तो ये आर्टिकल एक से आर्टिकल चार तक ये चारों आर्टिकल्स संविधान के पार्ट वन में आते हैं। अनुच्छेद एक यानी आर्टिकल वन, इसमें हमारे देश के दो ही ऑफिशियल नाम बताए गए हैं, इंडिया और भारत। तो याद कर लो दोस्तों कि संविधान में अभी तक हमारे देश के दो ही ऑफिशियल नाम है, पहला है इंडिया और दूसरा भारत। इन दोनों के अलावा कोई तीसरा नाम नहीं है। इंडिया यानी भारत राज्यों का संघ है। बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, नोट कर लो कि इंडिया यानी भारत राज्यों का संघ है। मतलब ये कि इंडिया बहुत सारे स्टेट से मिलकर बना है, या फिर यूँ कह लीजिए कि इंडिया एक बहुत सारे स्टेट्स का ग्रुप है। और ये संघ फेडरेशन वाला संघ नहीं है, ये यूनियन वाला संघ है। फेडरेशन वाला संघ तो अमेरिका में है, जिसका मतलब ये कि अमेरिका का कोई भी स्टेट अगर चाहे तो अपनी इच्छा से अमेरिका से अलग हो सकता है। लेकिन भारत के राज्यों के साथ ऐसा नहीं है, भारत के राज्य अलग नहीं हो सकते। तो अब आपके समझ में आ गया होगा कि हमारा भारत का संविधान फेडरेशन वाला संविधान नहीं है, यूनियन वाला संविधान है, जहां भारत का कोई भी राज्य भारत से अलग नहीं हो सकता।
तो आर्टिकल वन में पहली बात ये कही गई, भारत का कोई भी राज्य भारत से अलग नहीं हो सकता। और दूसरी बात कही गई इंडिया के टेरिटरीज़ के बारे में, यानी भारत के इलाके के बारे में। मतलब ये कि इंडिया के सारे स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज इसमें शामिल रहेंगे। तो ये थी दूसरी बात। और अब तीसरी और बहुत इम्पोर्टेंट बात, ये बहुत ध्यान देने वाली बात है। ये तीसरी बात सारे लोग नहीं जानते कि अगर कोई दूसरे देश का स्टेट हमसे जुड़ना चाहता है या हमसे मिलना चाहता है तो हम उसे खुद मिला सकते हैं। दोस्तों, बहुत स्मार्ट थे संविधान लिखने वाले। पहले तो उन्होंने बोला कि इंडिया में से कोई भी स्टेट अलग नहीं हो सकता, और दूसरा, अगर जुड़ना चाहे या मिलना चाहे तो हम मना नहीं करेंगे। अब ऐसे ही तो हम हर किसी को शामिल नहीं कर सकते, तो ये कैसे शामिल होगा, ये कौन तय करेगा और कैसे तय करेगा, ये सारी बातें आर्टिकल टू में लिखी गई है। तो ये तो हुई आर्टिकल वन की बात। आर्टिकल वन में तीन इंपॉर्टेंट बातें कही गई है। पहली कि हमारे देश के दो ही ऑफिशियल नाम है, भारत और इंडिया। भारत राज्यों का संघ है और ये संघ फेडरेशन वाला संघ नहीं है, यूनियन वाला संघ है। दूसरी इंडिया की टेरिटरीज यानी भारत के सारे राज्य इसमें शामिल है। अब तीसरी और बहुत इंपॉर्टेंट बात, अगर कोई दूसरे देश का राज्य हमसे जुड़ना चाहता है या हमसे मिलना चाहता है तो हम उसे खुद से मिला सकते हैं। अब आर्टिकल टू को डिस्कस करते हैं। तो नया स्टेट अगर भारत में शामिल होना चाहता है तो इसका फैसला यूनियन ही करेगी, यानी पहले पार्लियामेंट में प्रस्ताव पास होगा और फिर पार्लियामेंट तय करेगी कि नया स्टेट शामिल होगा या नहीं, और अगर शामिल होगा तो उसकी बाउंड्री कहाँ तक होगी। तो सीधे सीधे शब्दों में ये कि अगर हमारे देश में यानी भारत में अगर दूसरे देश का कोई पार्लियामेंट तय करेगी कि उसे शामिल करना चाहिए या नहीं, और अगर शामिल हुआ तो उस राज्य की सीमा कहाँ तक होगी। तो आर्टिकल टू में हो गई नए राज्यों की बात, लेकिन पहले से मौजूदा राज्यों का क्या? अगर उन्हें किसी प्रकार की कोई तकलीफ हुई तो कौन सा आर्टिकल ढूंढे? तो मौजूदा राज्यों की बात की गई है आर्टिकल थ्री में। तो आर्टिकल थ्री में क्या बात की गई है कि अगर कोई हिस्सा अपने ही स्टेट से अलग होकर एक नया स्टेट बनाना चाहता है तो उसका फैसला भी पार्लियामेंट ही करेगी। जैसे उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड अलग हो गए तो उन दोनों स्टेट्स की बाउंड्री क्या होगी और नए स्टेट का नाम क्या होगा, ये सब कुछ पार्लियामेंट ही तय करेगी। तो अब बात करते हैं आर्टिकल फोर की। आर्टिकल फोर क्या है? तो दोस्तों, आर्टिकल फोर कहता है कि ये बाउंड्री तय करना, नए स्टेट का नाम रखना, इन चीज़ों के लिए किसी भी तरह के संशोधन की ज़रूरत नहीं है। ये एक सिंपल लॉ से भी चेंज हो सकता है। तो आज हमने बात करी article one, article two, article three, article four की। अब।